नमस्कार, राम राम सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel brothers classes के अंदर। दोस्तों, होमगार्ड वैकेंसी है वो आपके आ चुकी हैं। सभी साथी जो इंतजार कर रहे थे उनका इंतजार है वो समाप्त हो चुका है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जाके चेक कर सकते हैं और पूरा नोटिफिकेशन है वो देख सकते हैं। इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करेंगे आवेदन तिथि, योग्यता, परीक्षा, आवेदन शुल्क, आयु और पाठ्यक्रम और इसकी फिजिकल डेट है वो कब तक होगी, तो इन सभी बार की बातें हैं वो इस वीडियो के अंतर्गत देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर वैकेंसी की अपडेट है वो आपको समय समय पर मिलती रहे। तो देखिएगा साथियों, दिल्ली होमगार्ड भर्ती 2024 का आधिकारिक नोटिफिकेशन है वो दस हजार दो सौ पिचासी पोस्टों के ऊपर है वो जारी हो चुका है, जारी कर दिया है। इस भर्ती के लिए योग्य अभ्यर्थी आधिकारिक वेबसाइट से ऑनलाइन आवेदन भर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन है वो कब से स्टार्ट होंगे तो उसकी बात करते हैं। तो लास्ट डेट है इसकी वो तेरह फरवरी रखी गई है और ऑनलाइन आवेदन है वो आपके चौबीस जनवरी से स्टार्ट होंगे। चौबीस जनवरी के बाद में है वो आप आवेदन कर सकते हैं, जिसकी सैलरी है वो अप्रोक्स आपके लगभग पच्चीस हजार रुपये पर मंथ के हिसाब से रखी गई है। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, बहुत ही इजी वैकेंसी है, अच्छी जॉब है ये। तो इसके देखिएगा अप्लाई डेट की बात करें तो 24 जनवरी है और लास्ट डेट है वो इसकी तेरह फरवरी है। आगे बात करते हैं इसके आवेदन शुल्क की, तो आवेदन शुल्क है वो आपके सौ रुपये रखा गया है। सौ रुपये आवेदन देकर आप इसके अंतर्गत फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसकी एज लिमिट की बात करते हैं तो इस भर्ती के लिए न्यूनतम आयु है वो आपकी बीस वर्ष रखी गई है और अधिकतम आयु है वो आपकी 45 वर्ष रखी गई है। बीस से पैंतालीस वर्ष के बीच में है वो इसका आवेदन कर सकते हैं। यानी कि अभ्यर्थी का जन्म दो जनवरी उन्नीस सौ उन्यासी से पहले और एक जनवरी दो हज़ार चौ-, दो हज़ार चार के बाद नहीं होना चाहिए। और एक्स सर्विसमैन के लिए अधिकतम आयु है वो आपके चौपन वर्ष तक रखी गई है। इसमें आयु की गणना है वो आपके एक जनवरी 2024 को मानकर की गई है। और आरक्षित वर्गों के लिए आयु में विशेष छूट वो दी गई है। वैकेंसी है वो आपके दस हज़ार दो सौ पिचासी पदों पर है। इसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो ट्वेल्थ पास और एक्स सर्विसमैन है वो इसके अंतर्गत आएंगे। इसके अंतर्गत दौड़ की बात करते हैं तो दिल्ली होमगार्ड भर्ती 2024 के लिए पुरुष अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम जो हाइट है वो आपकी होनी चाहिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए रखी गई है एक सौ बावन सेंटीमीटर। ठीक है, इसमें बात करते हैं फिजिकल की, तो पुरुषों के लिए दौड़ है वो तीस वर्ष के जो पुरुष हैं उनके लिए सोलह सौ मीटर है वो आपके लिए रखी गई है छह मिनट।
30 वर्ष तक, 20 वर्ष से लेकर 30 वर्ष तक की जो जिनकी आयु है उनके लिए दौड़ है वो 6 मिनट में 1600 मीटर आपको कवर करना है। और 40 से 30 वर्ष के बीच में जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 1600 मीटर है वो आपके 7 मिनट में क्लियर करना है। और 45 से 40 वर्ष के बीच में है वो उनको 1600 मीटर 8 मिनट के अंतर्गत है वो क्लियर करना है। अब आगे बात करते हैं 45 वर्ष या इससे अधिक आयु या भूतपूर्व सैनिक या पूर्व सीएपीएफ कर्मी, इनके लिए 1600 मीटर है वो 10 मिनट के लिए रखी गई है। 10 मिनट का समय है वो 1600 मीटर के लिए मिलेगा। फीमेल कैंडिडेट्स के लिए यही रूल लागू होता है और 30 वर्ष के लिए 8 मिनट का समय है, 1600 मीटर रनिंग रहेगी, रनिंग में कोई चेंजेस नहीं है, टाइम है वो फीमेल को थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा। और 40 से 30 वर्ष के लिए 9 मिनट है और 45 से 40 वर्ष के बीच की फीमेल कैंडिडेट्स के लिए 10 मिनट है और 45 से अधिक आयु और भूतपूर्व सैनिक के लिए 12 मिनट का समय है वो मिलेगा 1600 मीटर रनिंग के लिए। आगे बात करते हैं इसके अंतर्गत जो आपके रिटर्न एग्जाम है उसकी, तो दिल्ली होमगार्ड भर्ती 2024 फिजिकल परीक्षा को क्वालिफाई करने वाले अभ्यर्थियों को लिखित परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। दिल्ली होमगार्ड भर्ती 2024 की लिखित परीक्षा में 80 बहुविकल्पीय वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। इसमें से प्रत्येक अंक एक, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा। इसे तरह कुल 80 प्रश्न होंगे और 90 मिनट का समय मिलेगा और 80 पास होंगे। परीक्षा का लेवल है वो दसवीं पास, दसवीं कक्षा तक का रखा गया है। प्रश्न पत्र हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में उपलब्ध होगा, जो आपको अच्छी लगे उस भाषा में आप इसको देख सकते हैं। और यदि पीएमईटी उत्तीर्ण करने के बाद भूतपूर्व सैनिक या भूतपूर्व सीएमएमएस कार्मिकों की संख्या कुल रिक्त पद रिक्तियों की 10% से कम रह जाती है तो उनके लिए कोई लिखित परीक्षा नहीं होगी, उनको सीधे ही फिजिकल पास होते ही ले लिया जाएगा। अब लिखित परीक्षा का सिलेबस है वो थोड़ा सा सिलेबस देख लेते हैं। अंक गणित होगी, सामान्य विज्ञान होगी, सामान्य बुद्धि और तर्क होंगे, दिल्ली का इतिहास, संस्कृति और स्थलाकृति होगी, भारत का संविधान, प्राचीन भारतीय इतिहास और संस्कृति, भूगोल एवं सामान्य विज्ञान और समसामयिक घटना। इसके अंतर्गत ये चीजें हैं वो आपके सिलेबस में आएगी। तो इन सिलेबस है वो ज्यादा लंबा नहीं है, टेंथ लेवल के आधार पर है वो आपको इसको तैयार करना है। कोई भी अच्छी सी बुक है वो आपको मिल जाएगी इस होमगार्ड के लिए और बेसिक बेसिक चीजें हैं वो आपको रटनी है और इसके अंतर्गत हो जाएगा। अब होम दिल्ली होमगार्ड भर्ती 2024 में बोनस अंकों की बात करें तो अधिकतम 16 बोनस अंक हैं वो आप प्राप्त कर सकते हैं। वो किस प्रकार देखेगा, अगर आपके पास एनसीसी के लिए बोनस है, एनसीसी सी प्रमाण पत्र है तो आपको 5 अंक मिलेंगे, बी है तो 3 मिलेंगे और ए है तो 2 मिलेंगे।
आगे बात करते हैं होमगार्ड के रूप में अनुभव के लिए बोनस अंक। अगर दो वर्ष का अनुभव है तो तीन अंक, दो से तीन वर्ष का अनुभव है तो चार अंक, तीन से पांच वर्ष का अनुभव है तो छह अंक, पांच वर्ष से अधिक का अनुभव है तो आठ अंक आपको मिलेंगे। आगे बात करते हैं नागरिक सुरक्षा के अनुभव के लिए बोनस अंक। दो वर्ष का अनुभव दो अंक, दो से तीन वर्ष का अनुभव है तीन अंक और पांच वर्ष का अधिक अंक अनुभव है तो छह अंक और पांच वर्ष तक का अनुभव है तो पांच अंक मिलेंगे आपको। यह बोनस अंक है वो आपको मिलेंगे। अभ्यर्थियों के पास दस्तावेज कौन कौन से, दसवीं की मार्कशीट, बारहवीं की मार्कशीट, ग्रेजुएशन की मार्कशीट, अभ्यर्थी की फोटो और सिग्नेचर, जाति प्रमाण पत्र, ग्रेजुएशन अगर की है तो, वरना कोई क्वालिफाई कोई जरूरी नहीं है। अभ्यर्थी का mobile number, email ID, Aadhaar card, अन्य कोई दस्तावेज जिसका अभ्यर्थी है वो लाभ उठाना चाहता है, जैसे स्पोर्ट सर्टिफिकेट या एनसीसी सर्टिफिकेट, इन सभी के लिए जो है इसमें लगा सकते हैं और अपनी जॉब है वो प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा तो अपने साथियों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वैकेंसी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।